हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज की इस video में हम जानेंगे कि अगर आपको पीरियड्स नहीं आते हैं और अगर आपका pregnancy test भी निगेटिव आता है तो फिर इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि एक महिला के लिए सबसे ज़्यादा चिंता करने की बात तब होती है जब उसके पीरियड डेट आने के बाद भी पीरियड नहीं आते हैं और उसके बाद pregnancy test करने पर वो भी निगेटिव आता है, क्योंकि ये दोनों साथ में होने से आप समझ नहीं पाती हैं कि आखिर प्रॉब्लम है क्या। क्योंकि चाहे आप बेबी के लिए ट्राई कर रही हूँ या फिर नहीं कर रही हूँ, लेकिन पीरियड समय पर ना होने की सिचुएशन में आप अपने डॉक्टर से कांटेक्ट जरूर करें। तो फ्रेंड्स, pregnancy test के साथ Missed Period होना और आखिर ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे कुछ रीज़न होते हैं। वैसे तो ऐसा बहुत बार बहुत सारी महिलाओं के साथ होता है, जिसके पीछे पीसीओएस जैसी समस्या को काफ़ी बड़ा माना जाता है, लेकिन इसके अलावा ये होने के और भी रीज़न होते हैं, जैसे कि अगर आपके शरीर में नॉर्मल रूप से प्रोलैक्टिन का लेवल पैदा नहीं होता है तो एक टाइम के बाद में जाकर धीरे-धीरे आपके पीरियड्स लेट होने लग जाएंगे। ऐसा ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि इस दौरान शरीर में प्रोलैक्टिन का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से आपको पीरियड्स में प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा पीसीओएस होना भी एक रीज़न होता है, और ये तब होता है जब आपके शरीर में कुछ स्पेशल हार्मोन्स का लेवल सबसे ज़्यादा होता है और इस समय ये महिला की ओवरी पर कई फॉलिसेल्स को क्रिएट करने के लिए ये उत्तेजित करता है और एक अंडे को ग्रो करने के लिए सही कंडीशन नहीं देता। ऐसे में पीरियड्स इसलिए नहीं आते हैं क्योंकि आप ओव्यूलेट नहीं होती हैं। साथ ही इस हार्मोन्स के कारण आपके चेहरे पर कई सारे दाने निकल जाते हैं, आपका वजन बढ़ने लगता है, चेहरे पर बाल निकलने लगते हैं और पेट और ब्रेस्ट में भी दर्द होने लगता है। इसके अलावा घर पर किट के द्वारा किया जाने वाला pregnancy test तभी सही रिजल्ट देता है जब महिला के शरीर में एचसीजी हार्मोन्स का लेवल सही होता है। अगर लेवल उससे कम हुआ तो प्रेगनेंसी होने के बाद भी रिजल्ट निगेटिव ही आता है। ऐसे में आप कुछ दिनों के बाद फिर से टेस्ट करें। और कुछ मामलों में तो एक इरेगुलर पीरियड साइकिल के कारण भी कभी-कभी पीरियड मिस हो सकते हैं। ये इरेगुलर होने का कारण एक ओव्यूलेशन डिफेक्ट होना या तनाव के कारण भी हो सकता है। कई बार वजन ज़्यादा होने के कारण भी ऐसा होता है। ऐसे में कुछ एक्सरसाइज से इस प्रॉब्लम को कुछ हफ्तों बाद दूर किया जा सकता है। कई बार आप एग फर्टिलाइज होने से पहले ही टेस्ट कर लेती हैं, जिसकी वजह से आपको सही रिजल्ट नहीं मिल पाता। ऐसे में आपको थोड़ा सा वेट और करना चाहिए और 10 से 20 दिन के बाद दोबारा से टेस्ट करना चाहिए। और कई बार तो पीरियड्स की गलत डेट्स याद रखने के कारण भी आप चिंता में सोचने लग जाते हो, इसलिए आप अपनी डेट का चार्ट बनाएं, उसके हिसाब से आप कैलकुलेट करें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो।
इसके अलावा स्ट्रेस हमारी बॉडी पर बहुत ज़्यादा असर डालता है। अगर लाइफ में बहुत ज़्यादा शारीरिक और मानसिक प्रेशर रहता है, तब दिमाग में यही सोच पनपती है कि यार अभी बच्चा नहीं करना है और इसकी वजह से आप ओव्यूलेट नहीं करती हैं और अगर ओव्यूलेशन नहीं होता है तो पीरियड्स भी नहीं होते हैं, पर प्रेगनेंसी के लक्षण जरूर दिखने लगते हैं। इसके अलावा कई दवाइयों के कारण भी आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल पर बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि स्टेरॉइड दवाइयाँ बहुत ही खतरनाक होती हैं। इससे Period miss hone के बहुत ही चांसेस रहते हैं। साथ ही थायराइड या डायबिटीज़ की दवाइयों का भी बुरा असर पड़ सकता है। इसके अलावा अगर आपको मेनोपोज आ गया है तो ये भी हो सकता है उसका एक कारण हो, क्योंकि लगभग 45 साल की उम्र के आसपास मेनोपोज की स्थिति पैदा होने लगती है। कई महिलाओं में ये उनके 40 की उम्र में भी दिखने लगता है। प्री मेनोपोज में Period का सही समय पर ना आना बहुत ही आम है। ऐसे में हार्मोन्स बहुत बदलते हैं और कई बार प्रेगनेंसी जैसे लक्षण भी फील होते हैं, जैसे कि मूड में बदलाव होना या ब्रेस्ट में चेंजेस आ जाना। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें। अगर आपके पास कोई सवाल है तो हमसे पूछें, हम वीडियो लाइव होने के एक घंटे के अंदर आए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए।